हेलो फ्रेंड्स मैंनंद विश्व कर्मा आपके पने यूटूब चैनल पे स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम आप लोगों की वीज आजमगड में बन रहे नए पार्क आपडेट आपको इस वीडियो के मादर से दिखाएंगे तो फ्रेंड्स जिस पार्क का नाम है सिधारी पार्क आजमगड जो कि सिधारी थाना से मातर दोसो से तीन सो मीटर की दूरी पर यह पार्क पड़ता है तो फ्रेंड्स यह पार्क 1.25 करूर रुपए की लागस से बनाय जा रहा है और काफी सुन्दर पार्क बनाय जा रहा है तो फ्रेंड्स वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहेगा चैनल पाप लोग फ़ेश्ट आप विजिट करें हैं तो चैनल को सस्क्राइब और लाइक करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पाले आप तक पहुचे तो लेट ना करते हुए आज का व्लाउग स्टाट करते हैं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम उसस्तान पर पहुँच चुके हैं जहां पर आजमगड में ने पार्क का निर्माण कार किया जा रहा है सामने आप देख सकते हैं बोड जो है यहां पर लगाया गया है जिसमें जो है जिस पार्क का नाम है सिधारी पार्क आजमगड तो फ्रेंड्स ये लखख 1.04 hektare में बना हुआ है और जो है 1.25 करोड रुपए की लागत से इसको बनाय जा रहा है और इसका कार प्रारम करने के तिथी आप देख सकते हैं 20 जनुरी 2023 से स्टार्ट है तो फ्रेंड्स अभी हम उसके पास जो है पहुँच चुके हैं पार के पास तो आप देख सकते हैं नए पार का निर्माड कार काफी तीजी से चला है बाकि आप देख सकते हैं पार के जास्ट समीप में यहाँ पर एक नए रोड का भी निर्माड कार चला है तो आप देख सकते हैं पार का काफी बड़ा यहाँ पर गेट बनाय गया है और जश्ट इसके पास में जो है नए रोड का भी निर्माड कार काफी तीजी से चल ला है और आगे जो है अभी कार जारी है रोड बनाने का हम आपको चल कर दिखाते हैं किस प्रकार जो है पार का नजारा देखने में लगता है और फ्रेंड्स वीडियो में आप लोग लास तक बने रहिएगा चैनल पर आप लोग फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब और लाइक करिए तो चलते हैं आपको दिखाते हैं पार का भ्यो तो फ्रेंड्स ये जो आजमगड का सिधारी धाना है वहाँ से मात्र 300 मीटर की दूरी पर यह पार्क पड़ता है बाकि आप देख सकते हैं रोड का निर्माड कार काफी तीजी से चल लाए है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पार्क के अंदर दो गेट बड़े बड़े बनाए गया है पाला जो है ये बनाए गया है पाला और दूसरा जो है यहाँ पर एक गेट बनाए गया है बड़ा सा तो सामने आप पार्क की अंदर का व्यू देख सकते हैं पार्क में छोटे छोटे यहां पर सोपिस में पेड़ पौधे भी लगाए गये हैं कुछ जगहों पर और आप देख सकते हैं कई जगहों पर आम की पेड़ भी लगे हुए हैं इसके साथ ही करी जगों पर तार के बिच्च भी लगे हुए हैं तो अंदर देख सकते हैं सिमेंट के इट जो है बिचाए गए हैं काफी सुन्दर डिजाइन का लगता है और काफी खुबसूरत लगता है यह पार्क देखने में अंदर से जब यह पार्क पुरी तरीके से बनकर कंप्लीट हो जाएगा तो काफी सुन्दर लेएगा बाकी आजमगड में एक महता पार्क बना हुआ है और दूसरा यह पार्क जो है आजमगड में भी बन रहा है देखने से लगता है कि लगभग आदा से ज़्यादा जो है पार का काम कंप्लीट हो चुका है बैठने के लिए इस्थान और कुछ सोप इसमें पौधे भी लगाएं जाएंगे जिससे पार की सुन्दर्ता काफी बढ़ जाएगी और देखने में भी काफी खुबसूरत लएगा